सर्दियों में जब लगे वाट्रोप को अपडेट है करना तक बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान देश के उत्तर भारत में इन दिनों ठंड का कहर जारी है वहीं दूसरी तरफ सुबा शाम के मुकाबले दिन की तेज सर्दी ने लोगों का जीना और मुश्किल कर रखा है मौसम विबाग के अनुसर पहाड़ी इलाकों में हो रही बर्फबारी के कारण मैदानी इलाकों में तेज हवाएं चल रही है जिसकी चपेट में उत्तर भारत के अधिकान शेतर आ चुके हैं राजधानी दिल्ली की बात करें तो पिछले साथ दिन से यहां लगातार शीत लहर ने लोगों को परिशान कर रखा है लगातार साथवे दिन भी राजधानी को पूरी तरह से शीत लहर के प्रवाव से राहत नहीं मिल सकी है इस बीच मौसम विभाग के अनुसार आज राजधानी दिल्ली में बारिश हो सकती है जिसके कारण धूप नहीं निकलेगी और ठंड का प्रवाव बढ़ जाएगा बारिश के साथ ठंडी हवाई भी चलेंगी आईमडी की माने तो आने वाले 23 तारीख तक पंजाब, हरियाना, दिल्ली समेथ पस्चिमी उत्तर प्रदेश में बारिश होने की संभावना है बारिश के साथ ही इन राजधों का न्यूंतम पारा भी 2-4 डिगरी तक बढ़ सकता है वहीं कश्मीर में पिछले कई दिनों से हो रही वर्फवारी ने ठंड को और बढ़ा दिया है मौसम विभाग की माने तो जम्मू कश्मीर में लगातार हो रही वर्फवारी के कारण मैदानी इलाकों में सर्दी बढ़ी है कश्मीर में इस सप्ता के अंद में बारिश और वर्वारी हो सकती है मौसम विभाग ने कहा है कि 22 और 23 को भी कई इलाकों में बारिश और हिमपात होने का अनुमान लगाया गया है राजिस्तान में भी बड़ती ठिटूरन वाली सर्दी ने लोगों का जीना दुशवार कर रखा है मौसम विभाग के अनुसार राज्य की कई हिस्सों के नियूंतम तापमान में मामूली बड़त दर्ज की गई है विभाग के अनुसार आने वाले दो-तीन दिनों में राज्य के कई हिस्सों में ठंड बढ़ सकती है साथ ही तेजवाई चलने का भी अनुमान लगाया गया है उत्तर भारत के कई इलाकों में कोहरे का आलम ये रहा है कि ट्रेनों का समय से चलना मुश्किल हो गया कोहरे के कारण ही कल दिलनी पहुचने वाली कई ट्रेने तेब तैस समय से कुछ देर पर पहुची विजीबिलिटी लो होने के कारण ट्रेने चार घंटे देरी से प्लैटफॉर्म पर पहुची जिसके कारण इस ठंड में यात्रियों को इंतजार करना पड़ा फिर से आगया है कोरोना घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग ब्लिस लेकर आएगा दस मिनट में आके घर पर दवाई बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान